9. तो क्या हुआ के बताओ वो मेरे अंदर टाकी लगा दे तESTному होश नहीं क्यों नहीं पाप की आप पकर करें और भूम कपड़ा मेरे को रोन मी ने दे रहा है। तो तुम्हें कारवाई करी पुलिस? हाँ करी सुबाँ रामपुर जिले में हैरान कर दिने वाला मामला सामने आया है या एक पती ने अपनी पत्नी के साथ हैवानियत की सारी इंतहां पार कर दी पत्नी के चरितर पर शक करने पर पत्नी ने पत्नी को ना सिर्फ जम कर पीटा बलकि उसके हाथ पाओं बांध कर मुह में कपड़ा ठुसा और जब इतनी से भी मन नहीं भरा तो शक में अंधे हुए पत्नी ने पत्नी का प्राइवेट पार्ट तामे के तार से सील कर दिया प्रण में पीड़ता को अस्पताल में भरती कराया और पुलिस को जान कर दी दरसल पूरा मामला मिलिक कोत वाले क्शित्र का है यहां के गाउं में रहने वाला युवक मजदूरी करता है उसकी शादी दो साल पहले हुई थी पत्नी ने बताय कि शादी के बाद से ही उसके पती की हरकतें अजीव थी वह सके उपर शक करता था उसे किसी भी शक से बात नहीं करने देता था यही नहीं उसका मूबाइल चेक करता और हमेशा उसके उपर नजर रखता था धीर धीरे शक का यह जहर उसके मन में इस कदर पहला कि उमर भर के रिष्टे की बनियाद हिल पतनी के प्रती उसकी नफरत बढ़ती चली गई और फिर हैवानियत के रूप में सामने आया पतनी मेरे साथ गलत कर रही थी और और लोगों से नाजाएज संबंद बना रही थी मैं सुभे मेहनत मजदूरी करने घर से निकल जाता हूँ और पीछे से वो इधर उधर आवारा गर्दी करती है वहीं गटना की सूचना मिलने के बाद पुलिस ने पीड़ता की तेहरीर पर मामला दर्ज कर आरोपी पती को गरफतार कर लिया और आगी की कारवाई की जा रही है फिलाल पीड़त महिला को अस्पताल में भरती कराया गया है जहां उसकी हालत गंभीर बनी हुई है पंजाब केसरी टीवी के लिए रामपुर से रवी शंकर की रिपोर्ट